श्रावण मास के पहले स्वंबार को महाकालिश्वर मंदिर में बावा की भगतों का ताता लगा हुआ है रात दो बज के तीस मिनट पर मंदिर के पट खुल गए हैं वही तीन बजे भगवान महाकालेश्वर का जलाविशेकर दही दूद पंचामरत से अविशेक हुआ है भस्म रमाने के बाद भांग और सुखे मेवे से श्रंगार कर आरती हुई सुवे चलाए मान रहते हुए दर्शन करने वाले श्रधालों के जैकारे से मंदर पर शर्व गूझ उठा मही भस्मारती के लिए भक्त रात 12 वजे से ही लाइन में आकर खड़े हो गए थे आपको बताने कि महाकालेश्वर की श्रामट भादों में निकाली जाने वाली सवारियों के क्रम में श्रामट महा की पहली सवारी स्वामबार को निकाली जाएगी दो साल बाद बाबा भक्तों का हाल जानने परंपरागत मार्ग से निकलेंगे कोरोना की करण पिछली दो सा से सवारी को बदले हुए मार्ग से निकाला जा रहा था प्रसासक गड़ेश कुमार धाकर ने बताया कि भगवान मन महेश श्वरूप का पूजन अर्चन महाकाल मंदिर के सवामंडक में सामचार बजे किया जाएगा इसके बाद ही मन महेश पालकी में विराजित होकर नगर पर निकलेंगे